Very good morning to all of you. आज हम करेंगे 2015 में जो राजीव गांधी का पेपर हुआ था उस पेपर को हम सॉल्व करेंगे। तो इससे पहले हम ऑलरेडी जो है दो तीन तीन पेपर आपको के सामने जो है अपलोड कर चुके हैं। आप मेरे YouTube channel Harish Aithani 541 के जो प्लेलिस्ट पे जो राजीव गांधी पेपर है उस पर देख सकते हैं। तो आज हम जो करेंगे 51 से लेकर 100 क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे, 50 क्वेश्चनों को इस वीडियो में करेंगे जो मेंटल एबिलिटी से हो गए, जिसमें जीके और साइंस और मेंटल एबिलिटी अर्थात मेंटल एबिलिटी वाला जो पोर्शन होगा उसको हम सॉल्व करेंगे। तो स्टार्ट करते हैं 51 वाले क्वेश्चन से। हैं 51 क्वेश्चन से जो मेंटल एबिलिटी पोर्शन है इसी में जीके भी पूछेगा और इसी में जो है साइंस भी और इसी में जो है रीजनिंग भी पूछता है, मैथ भी पूछता है। तो स्टार्ट करते हैं। उत्तराखंड में जनपदों की संख्या, the number of district in Uttarakhand. तो उत्तराखंड में जो डिस्ट्रिक्ट है वो 13 डिस्ट्रिक्ट हैं, जिसमें से 6 डिस्ट्रिक्ट जो है कुमाऊं में है और 7 डिस्ट्रिक्ट जो है गढ़वाल मंडल में है। तो कुमाऊं और गढ़वाल जो है वो दो डिस्ट्रिक्ट हैं जिसमें 6 और 7 करके टोटल 13 हो गए। तो इसका आंसर हो गया पहले का सी। दूसरा है, स्टार्ट करते हैं 52 वाले क्वेश्चन से। ओलंपिक ध्वज में कितने छल्ले हैं? तो ओलंपिक ध्वज में जो है 5 छल्ले हैं, जिसमें 5 छल्ले जो है दुनिया के 5 महाद्वीप के बारे में बताते हैं। वैसे तो 7 महाद्वीप हैं, लेकिन ये जो है 5 महाद्वीप के बारे में बताते हैं, 5 छल्ले। तो यूरोप को जो है नीला छल्ला यूरोप को बताता है, पीला छल्ला एशिया को बताता है, काला छल्ला अफ्रीका को बताता है, हरा छल्ला ऑस्ट्रेलिया को बताता है और लाल छल्ला जो है अमेरिका महाद्वीप को बताता है। तो इसमें ओलंपिक ध्वज में कितने हो गए? 5। ऑप्शन बी जो है इसका राइट आंसर हो गया। अगला क्वेश्चन है 2014 का नोबेल शांति पुरस्कार किस भारतीय को दिया गया था? तो 2014 में जो है भारतीय, उस टाइम 2014 में दो लोगों को मिला था शांति के क्षेत्र में नोबेल पुरस्कार, कैलाश सत्यार्थी और मलाला यूसुफजई। लेकिन जो मलाला यूसुफजई है ये जो है सबसे कम उम्र की जो है नोबेल शांति पुरस्कार विजेता भी हैं, लेकिन ये पाकिस्तान देश की, हमारे पड़ोसी देश की हैं। लेकिन हमारी बात हो रही है यहाँ भारतीय को, तो कैलाश सत्यार्थी, कैलाश सत्यार्थी को जो है नोबेल पुरस्कार दिया गया था 2014 में। उनको इनका जो ये थे ये बाल श्रम के लिए और इनका बचपन, बचपन बचाओ आंदोलन इनका जो है बहुत फेमस रहा और ये जो है बच्चों के लिए इन्होंने बहुत काम किया, इसलिए इन्हें जो है नोबेल शांति पुरस्कार दिया गया 2014 का। इसके बाद अगला क्वेश्चन है, विश्व पर्यावरण दिवस कब मनाया जाता है? World environment day. World environment day जो मनाया जाता है वो मनाया जाता है फाइव, पाँच जून को। 5 जून को जो है विश्व पर्यावरण दिवस जो है मनाया जाता है। अगला क्वेश्चन है, गुगली शब्द का संबंध किस खेल से है? तो गुगली जो शब्द यूज होता है वो क्रिकेट में होता है, इसलिए ऑप्शन सी इसका जो है आंसर हो जाएगा। अगला है, मानव शरीर में कुल हड्डियों की संख्या कितनी है? तो मानव शरीर में जो है 206 जो है क्या होती हैं हड्डियां, दो, दो सौ छह जो है बोन्स होते हैं, टोटल नंबर ऑफ 206। अगला क्वेश्चन है, सूखा रोग किस विटामिन की कमी से होता है? यानी जो रिकेट्स रोग भी कहते हैं इसको, या सूखा रोग, ये विटामिन डी की कमी से होता है। यानी जब हमारे शरीर में विटामिन डी की कमी हो जाती है तो इसको सूखा रोग या रिकेट्स रोग कहते हैं। तो ऑप्शन ए सही हो जाएगा। आप विटामिन डी के लिए जो है धूप भी जो है सूर्य के प्रकाश से जो किरणें निकलती है उसमें विटामिन डी होती है, तो सुबह सुबह विटामिन धूप लेने से जो है विटामिन डी जो है हमारे शरीर को प्राप्त हो जाती है। अगला क्वेश्चन है 58 वाला, लिपुलेख दर्रा कौन से राज्य में स्थित है? तो उत्तराखंड राज्य में, यानी हमारे राज्य उत्तराखंड में जो है लिपुलेख दर्रा जो है स्थित है। दर्रे का मतलब होता है दो पहाड़ों के बीच से जाने वाले रास्ते। जैसे अगर ये जो है इसको समझ सकते हैं, जैसे एक पहाड़ी है, एक पहाड़ी है, तो इनके बीच से जो रास्ता बनाया जाएगा काट के, तो वो उसको कहते हैं दर्रा। तो लिपुलेख दर्रा जो है वो है उत्तराखंड में।
लिपुलेख जो दर्रा है वो पिथौरागढ़ में है, अर्थात ये पिथौरागढ़ और तिब्बत के बीच जो है जोड़ने का काम करता है। तो लिपुलेख दर्रा पिथौरागढ़, लेकिन यहाँ जो है राज्य की बात कर रहे हैं तो यहाँ हो जाएगा उत्तराखंड। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा ग्रह नहीं है? ग्रह वे होते हैं यानी प्लेनेट वे होते हैं जो सूरज के चारों, जैसे ये सूरज है इसके चारों ओर जो चक्कर लगाते हैं उसे जो है प्लेनेट कहते हैं। तो इनमें कौन सा ग्रह नहीं है? तो सूरज के चारों ओर चक्कर लगा रहे हैं तो सूरज जो है ग्रह नहीं है, क्योंकि मर्क्यूरी भी, सैटर्न भी, वीनस भी, यानी बुध भी ग्रह है, शनि भी ग्रह है, शुक्र भी ग्रह है, लेकिन सूरज खुद ग्रह नहीं होकर क्या है, सूरज एक तारा है, यानी जो सन है वो एक स्टार है, तो ये तारा है इसलिए ग्रह नहीं होगा। अगला क्वेश्चन है सिक्सटी वाला, उत्तराखंड में गैरसैंण किस जनपद में है? तो गैरसैंण जो उत्तराखंड के जो उत्तराखंड राज्य है इसके चमोली जिले में है। ये उत्तराखंड की दूसरी राजधानी भी है। उत्तराखंड में दो राजधानी है, एक देहरादून और एक जो है गैरसैंण। तो ये जो गैरसैंण है वो चमोली में है। चमोली के एक जगह है भराड़ी सैंण, वहाँ ये जो है गैरसैंण जो है स्थित है। अगला क्वेश्चन करते हैं सिक्सटी वन से सिक्सटी फाइव तक। नीचे चार विकल्प दिए गए हैं, एक दो तीन चार, चार विकल्प दिए गए हैं, जिनमें से तीन विकल्प किसी न किसी रूप में समान है। इनमें से तीन विकल्प किसी न किसी रूप में समान है, एक विकल्प भिन्न विकल्प ढूंढना है, इसमें फाइंड आउट ढूंढना है कि इसमें कौन अलग होगा। तो आप जानेंगे कि सेकंड कार्य मीटर किलोग्राम में कौन अलग है। तो देखेंगे जो सेकंड है, सेकंड जो है खुद जो है सेकंड जो होता है समय का मात्रा क्या है, सेकंड। इसी प्रकार जो दूरी है, दूरी का मात्रा क्या है, मीटर। इसी प्रकार वजन का मात्रा किलोग्राम, जबकि कार्य जो है किसी का मात्रक ना होके क्या है, भौतिक राशि यानी फिजिकल क्वांटिटी है। यहाँ इस साइड भौतिक राशियां हैं, इस साइड उनके मात्रक हैं। यहाँ सब सेकंड मात्रक दिया है, मीटर भी मात्रक दिया है, किलोग्राम भी मात्रक दिया है, लेकिन जो कार्य है ये भौतिक राशि है, फिजिकल क्वांटिटी है। इसकी जगह जूल होना चाहिए था, इसलिए जो है सिक्सटी वन का क्या हो जाएगा, बी अलग हो जाएगा। कैसे, समय का मात्रा क्या होता है, सेकंड, दूरी का मात्रा क्या होता है, मीटर, यानी सब इधर साइड आ रहा है, सेकंड इस साइड आया है, मीटर भी इस साइड आया है और किलोग्राम भी इस साइड है, लेकिन कार्य कहाँ आ गया, इस साइड। तो एक दाएं साइड आए हैं और ये बाएं साइड आ गया, इसलिए अलग हो गया। अगला क्वेश्चन है सेब, आम, बैगन, केला। तो सेब है ये भी फल है, आम भी जो है एक फल है, केला भी एक फल है, जबकि बैगन जो है फल ना होकर क्या है, सब्जी, इसलिए ये क्या अलग हो गया। अगला क्वेश्चन करते हैं 63, प्रधानाचार्य, विद्यार्थी, विद्यालय अध्यापक, यानी जो प्रिंसिपल है, स्टूडेंट है, स्कूल है, टीचर, इनमें से कौन अलग होगा ये बताना आपको चार ऑप्शन में से। आपको पता है कि प्रधानाचार्य भी जो होगा कोई आदमी होगा, विद्यार्थी भी कोई जो है इंसान होगा, अध्यापक भी कोई इंसान होगा यानी ह्यूमन बींग्स होगा, सजीव होगा, लेकिन विद्यालय कोई सजीव नहीं है, इसलिए ऑप्शन सी क्या हो जाएगा, अलग। यानी ये जो है इसमें सजीव है, यानी इसमें जान है, और जो है विद्यार्थी वो भी जो है इंसान है, अध्यापक भी इंसान है, विद्यालय इंसान नहीं है, यानी ये कोई जो है निर्जीव वस्तु है, इसलिए क्या हो जाएगा, ये अलग हो जाएगा। इसी प्रकार 64 क्वेश्चन करते हैं, कुत्ता, हाथी, शेर, कौवा, यानी डॉग, एलिफेंट, लायन, क्रो। तो जो कुत्ता है वो जानवर है, यानी जो डॉग है वो जो है एनिमल है, और जो हाथी है, एलिफेंट है, वो भी जो है एनिमल है, लायन, लायन भी जो है एलिफेंट यानी सॉरी एनिमल है, लेकिन जो क्रो है यानी कौवा है वो जो है एनिमल ना होके क्या है, वो जो है बर्ड है, तो इसलिए कौवा क्या हो गया, अलग।
ये एनिमल एनिमल एनिमल, जानवर, कुत्ता भी जानवर, हाथी भी जानवर, शेर भी जानवर, लेकिन कौवा जानवर नहीं है, इसलिए क्या हो गया अलग। अगला क्वेश्चन करते हैं 65 वाला, नर्स, डॉक्टर, दवाई, कंपाउंडर। तो फिर इसको आप ध्यान से देखेंगे, जो नर्स है वो भी इंसान है और डॉक्टर वो भी इंसान है, कंपाउंडर वो भी इंसान है, यानी कोई व्यक्ति जो है कंपाउंडर हो सकता है जो दवाई बेचता है या जो वहाँ पर पर्ची कटाता है, तो कंपाउंडर जो है ये भी इंसान है, लेकिन जो दवाई है वो इंसान नहीं है, तो कौन अलग हो गया, ऑप्शन सी। ये ऐसे सजेशन कर सकते हैं कि नर्स जो है कोई आदमी होगा या औरत हो सकती है, यानी कोई ह्यूमन बींग्स होगा, डॉक्टर भी कोई आदमी या औरत होगा, ह्यूमन बींग्स होंगे, कंपाउंडर भी जो है कोई इंसान होगा, लेकिन दवाई कोई इंसान नहीं है, तो इसलिए ये क्या हो गया अलग। अगला क्वेश्चन करते हैं 66 से 70 तक। निम्नलिखित प्रश्नों में एक श्रृंखला दी गई है, एक श्रृंखला दी गई है, श्रृंखला के अगले पद का चयन करके विकल्प को कीजिए, भरिए, इसको भरता है। एक सीरीज दी गई है, 4 के बाद 9, 9 के बाद 16, 16 के बाद 25, इसके बाद यहाँ पर ये खाली स्थान है, इसमें भरना है कि क्या आएगा। इस श्रृंखला वाला क्वेश्चन है, यानी 4 के बाद 9, 9 के बाद 16, 16 के बाद 25, अब यहाँ पर क्या आएगा आपको बताना है। तो आप गौर से देखेंगे कि 4 के बाद 9 आ रहा है, 4 के बाद 9 कैसे आया, जब हम 4 में जो है क्या ऐड करेंगे, देखिए आप जो है एक तो इसको गैप से कर सकते हैं, दूसरा तरीका आप इसको जो है स्क्वायर टेबल अगर आपको याद होगा तो ये आसानी से हो सकता है। जो 4 है वो है 2 का स्क्वायर, 9 है वो है 3 का स्क्वायर, 16 है वो है 4 का स्क्वायर, 25 है 5 का स्क्वायर, यानी 2 का स्क्वायर 4, 3 का स्क्वायर 9, 4 का स्क्वायर 16, 5 का स्क्वायर 25, तो 2 का स्क्वायर, 3 का स्क्वायर, 4 का स्क्वायर, 5 का स्क्वायर, आप क्या आएगा 6 का स्क्वायर, 6 का स्क्वायर कितना होता है 36। तो स्क्वायर टेबल आपको याद होनी चाहिए, तो आसानी से आप यहाँ पर आ सकता है आंसर 36। तो इसका आंसर आ गया बी। तो क्या आया यहाँ पर 2 का स्क्वायर, 3 का स्क्वायर, 4 का स्क्वायर, 5 का स्क्वायर, 6 का स्क्वायर, 36। अब अगला क्वेश्चन करते हैं 67 वाला। यहाँ पर दिया है जेड, जेड के बाद आ रहा है एक्स, एक्स के बाद आ रहा है वी, वी के बाद आ रहा है टी, टी के बाद अगला पद बताना है कि टी के बाद क्या आएगा। तो आपको ए बी सी डी पता होना चाहिए, ये श्रृंखला यहाँ पर भरना है। तो ये देखिए जेड, ये रहा आपका जेड, जेड से हम दो पीछे आएंगे, एक दो, जेड से जब दो पीछे आएंगे 1 2, 2 पीछे आए तो एक्स मिला, ये एक्स मिला, एक्स से 2 पीछे आएंगे 1 2, तो यहाँ पर हमको मिला भी। अब भी से 2 पीछे आएंगे 1 2, तो टी मिला। अब टू टी से 2 पीछे आएंगे तो एस आर, तो क्या आ जाएगा इसका आंसर आर। तो इस प्रकार कौन सा ऑप्शन आ जाएगा, पहला ऑप्शन 67 का ए। अब अगला क्वेश्चन है 27 है, फिर 24 है, फिर 21 है, 28। अगला पद बताना है कि यहाँ पर क्वेश्चन इस, इस जगह पर खाली स्थान की जगह पर क्या आएगा। इस श्रृंखला वाला क्वेश्चन है 27, 24, 21, 18। तो आप जो है इसको गैप से कर सकते हैं कि 27, 27 से पीछे आए 26, 25, 24, यानी जब 27 में से 3 घटाएंगे माइनस 3 पीछे आएंगे तब 24 मिलेगा। फिर 24 से पीछे आइए 23, 22, 21, फिर भी 3 पीछे करने पर 21 आता है, यानी यहाँ भी 3 पीछे 27 में से 3 घटाएंगे तो 24 आएगा, 24 आएगा। 24 में से 3 पीछे घटाएंगे तो 21 आएगा। फिर इसमें से 3 पीछे आएंगे, यानी 21 में से पीछे आएंगे, जैसे 20, नाइनटीन, एटीन, फिर तीन पीछे आएंगे तो एटीन आएगा। तो आपको पैटर्न पता चल गया, तीन पीछे, तीन पीछे, तीन पीछे, तो यहाँ भी कितना पीछे आएंगे, तीन पीछे आएंगे, यानी तीन पीछे आएंगे। तो एटीन से पीछे जाने पर एक, सेवनटीन, सेवनटीन से एक पीछे जाने पर सिक्सटीन, सिक्सटीन से एक पीछे आने पर फिफ्टीन, तो यहाँ पर क्या आ जाएगा आंसर फिफ्टीन। ये ट्वेंटी सेवन में से तीन घटाया ट्वेंटी फोर, ट्वेंटी फोर में से थ्री माइनस किया ट्वेंटी वन, ट्वेंटी वन में से माइनस थ्री किया एटीन, एटीन में से थ्री माइनस करेंगे फिफ्टीन, तो ऑप्शन क्या आ जाएगा सी। अब करते हैं अगला क्वेश्चन 69 वाला, B thirteen, C twenty six, D thirty nine, E fifty two, अगला पद बताना है। तो आपको पता है बी के बाद क्या आता है सी, सी के बाद क्या आता है डी, डी के बाद क्या आता है ई, ई के बाद आता है एफ। ए बी सी डी जब हम कहेंगे तो B C D E F. अब ये थर्टीन का टेबल है, थर्टीन वन जा थर्टीन, थर्टीन टू जा ट्वेंटी सिक्स, थर्टीन थ्री जा थर्टी नाइन, थर्टीन फोर जा फिफ्टी टू, थर्टीन फाइव जा, थर्टीन फाइव जा होता है सिक्सटी फाइव। तो आंसर आ गया F sixty five, F sixty five वाला ऑप्शन है सी। तो इस प्रकार सिक्सटी नाइन का क्या हो गया सी। आसानी से आपने इसको बता दिया। अब अगला क्वेश्चन करते हैं सेवेंटी वाला, ए बी सी दिया है, फिर कॉमा बी सी डी दिया है, फिर सी डी ई, फिर कॉमा डी ई, अगला पद बताना है। तो आप देखेंगे कि इस क्वेश्चन में करते समय इसका पहला लेटर देखेंगे ए, फिर बी सी डी। तो आप देखेंगे ए है, फिर बी है, फिर सी है, फिर डी है। आपको पता चल गया ए के बाद बी, बी के बाद सी, सी के बाद डी, डी के बाद ई, तो यहाँ पर आ जाएगा आंसर ई। फिर अगला सेकंड लेटर देखेंगे, सेकंड लेटर, सेकंड लेटर है बी, इसका सेकंड लेटर है सी, इसका सेकंड लेटर है डी और इसका सेकंड लेटर है ई। तो बी के बाद आया सी, सी के बाद आया डी, डी के बाद आया ई, ई के बाद क्या आएगा एफ। तो पहले ई एफ मिल चुका है। अब थर्ड लेटर देखेंगे सी, इसका थर्ड लेटर है डी और इसका थर्ड लेटर है, इसका थर्ड लेटर देखेंगे तो वो क्या आ जाएगा ई, और इसका थर्ड लेटर है एफ। तो इससे पता चल जाएगा C D E F G. तो क्या आ गया आंसर ई एफ जी। तो ई एफ जी वाला देखेंगे तो ऑप्शन बी जो है सेवेंटी का क्या हो जाएगा बिल्कुल सही। अगर दोस्तों आपको मेरे वीडियो पसंद आ रहे हैं तो जो है लाइक और शेयर जरूर करें अपने दोस्तों के बीच, प्लीज़। अभी जो है आपकी सपोर्ट की ज़रूरत है मेरे को, तो आप प्लीज़ जो है शेयर जरूर करें, आपके लिए जो है बहुत मेहनत कर रहा हूँ मैं। तो स्टार्ट करते हैं सेवेंटी वन क्वेश्चन से। फाइव का जो है संबंध है टेन से, तो आपको ट्वेंटी का संबंध पूछना है कि ट्वेंटी का संबंध किससे होगा। तो आपको पता चल गया कि जब फाइव को मैं टू से मल्टीप्लाई करूंगा तो टेन आएगा, फाइव टू जा टेन, यानी जब मैं उसका दुगना करूंगा टू से मल्टीप्लाई करूंगा तो टेन आएगा। ऐसी ट्वेंटी को जब हम टू से मल्टीप्लाई करेंगे ट्वेंटी टू जा फोर्टी, तो इस प्रकार इसका आंसर क्या आ गया फोर्टी। ऑप्शन बी जो है बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा इसका। यहाँ दुगना किया तो यहाँ भी दुगना करेंगे। अगला क्वेश्चन है बस का संबंध सड़क से है तो जहाज का संबंध किससे हो गया, यानी जो बस है वो रोड पर चलती है तो शिप कहाँ पर चलती है। तो आप देखेंगे कि जो बस है वो रोड पर चलती है, बस का जो चलने का स्थान है वो यातायात का जो साधन है वो सड़क परिवहन वाला है, तो बस रोड पर चलती है। तो शिप जो होती है जहाज, पानी की जहाज, वो जो है समुद्र में चलती है। तो ऑप्शन सी जो है बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा इसका। अगला क्वेश्चन है सेवेंटी थ्री वाला, हॉकी का संबंध स्टिक से है, यानी जो हॉकी है का संबंध स्टिक से है तो क्रिकेट का संबंध किससे होगा। आपको पता है जो हॉकी खेली जाती है वो स्टिक से खेली जाती है, तो क्रिकेट जो खेली जाती है वो बैट से खेली जाती है। ऑप्शन ए जो है इसका जो है क्या हो जाएगा सही जवाब। अगला क्वेश्चन है सेवेंटी फोर, उत्तर प्रदेश का संबंध उत्तराखंड से है तो मध्य प्रदेश का संबंध किससे होगा। तो आप ध्यानपूर्वक देखेंगे कि उत्तर प्रदेश और उत्तराखंड में जो संबंध होगा वही संबंध मध्य प्रदेश का इन चार ऑप्शन में से होगा।
जब आप गौर से देखेंगे जो उत्तर प्रदेश से अलग होकर 9 नवंबर 2000 को उत्तराखंड राज्य बना, यानी उत्तर प्रदेश से उसका एक छोटा सा भूभाग काट के उत्तराखंड बनाया गया। तो मध्य प्रदेश से कौन सा जो है भूभाग बनाया गया, तो इसका आंसर हो जाएगा छत्तीसगढ़, ऑप्शन सी। मध्य प्रदेश से एक टुकड़ा छत्तीसगढ़ को अलग करके जो है मध्य प्रदेश से उसको बनाया गया। 75 वाला क्वेश्चन करते हैं। ए बी सी का संबंध डी ई एफ से है तो पी क्यू आर का संबंध किससे होगा? तो आप गौर से देखेंगे कि जो ए बी सी है उसका संबंध डी ई एफ से है, यानी जो रिलेशन इनके बीच में होगा वही रिलेशन यहाँ होगा। तो यहाँ ये ऐसे लिखा है तो आप इसको खड़े करके भी लिख सकते हैं। तो ए बी सी लिख देंगे, उसके नीचे डी एफ लिख देंगे। तो आपको पी क्यू आर का संबंध बताना था। तो ए से आप देखेंगे कि कितने आगे डी है, ए से देखेंगे तो वन टू थ्री, यानी जब ए में थ्री आगे जाएंगे वन टू थ्री, तब थ्री आगे जाने पर वन टू थ्री आगे जाने पर डी मिल रहा है प्लस थ्री करने पर। फिर बी से देखेंगे ई आगे, ये रहा आपका बी, ई रहा C D E, C D E, यहाँ भी जो है तीन आगे जाने पर जो है हमको क्या मिल रहा है ई। इसी प्रकार जो है सी से एफ देखेंगे, सी से एफ, ये रहा आपका सी, वन टू थ्री, तो यहाँ भी थ्री, यानी आपका पैटर्न पता चल गया। जब हम ए से तीन आगे जाएंगे तो डी, बी से तीन आगे जाएंगे तो ई, सी से तीन आगे जाएंगे तो एफ। कैसे पता चला? ए के बाद आपको पता है बी सी डी, तीन आगे जाने पर। ऐसे ही देखो बी से जाएंगे तो सी डी ई, ये ई आ गया यहाँ, और ऐसे सी के बाद आएगा डी ई एफ, तो तीन तीन आगे जाने पर मिल रहा है। तो हम भी पी से कितना आगे जाएंगे तीन, ये रहा आपका पी, ये रहा आपका पी। अब इनसे तीन आगे जाएंगे वन टू थ्री, तो क्या मिला एस। अब हमको जाना है क्यू से, ये रहा आपका क्यू, अब इससे तीन आगे जाएंगे वन टू थ्री, तो क्या मिल गया टी। अब आर से जाएंगे, ये रहा आपका आर, अब इससे थ्री आगे जाना है वन टू थ्री, तो क्या मिल गया यू। तो आंसर आ गया एस टी यू। तो पहला ऑप्शन जो है एस टी यू जो है सेवेंटी फाइव का ए हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं। यहाँ पर दिया है ए बी बराबर टेन, बी सी बराबर ट्वेंटी, सी डी बराबर थर्टी, तो ई एफ का मान बताना है। आप जो है ये इस क्वेश्चन में बहुत ज़्यादा कंफ्यूज हो सकते हैं, इसलिए इसको ध्यानपूर्वक देखना है। ए बी की जगह रखा है टेन, ए बी का मान टेन है, बी सी का मान ट्वेंटी है, सी डी का मान थर्टी है। आप जल्दीबाजी में क्या करेंगे, ई एफ का मान फोर्टी लिख देंगे, और जिसने ये पेपर किया है उसने भी फोर्टी लिखा है। तो आप क्या करेंगे, गौरपूर्वक देखेंगे कि ए बी है तो यहाँ पर बी आया है, तो उसके पास जो है बी यहाँ पर भी आया है, ए बी, तो ए के बाद जो है बी, बी यहाँ भी आया है, बी सी ट्वेंटी हो गया। फिर सी के साथ सी जुड़ा है तो थर्टी। अब इसके बीच में एक नंबर और आने वाला है, यहाँ पर डी है तो यहाँ पर डी आएगा और डी ई आएगा, तो डी ई होगा फोर्टी। अब ई एफ जो होगा वो आ जाएगा फिफ्टी, क्या आ जाएगा fifty, A B C D E, तो डी वाला छूट गया था, इसी डी वाले को छोड़ के उसने जो है क्या कर रहा था, आंसर दिया था। तो आप क्या समझे कि ए बी जो है अगर बीस है तो याद रखना यहाँ पर सी डी नहीं दिया है, बी सी दिया है, ए बी से कनेक्ट हो गया, यहाँ भी बी यहाँ भी बी, तो बी सी ट्वेंटी, तो सी डी कितना हो जाएगा थर्टी, डी ई होगा फोर्टी। तो जैसे अगर आप समझेंगे ए बी सी डी भी समझ सकते हैं आप इसको, A B C D E F G, तो पहले ए बी को लिया है, फिर वो आगे नहीं बढ़ गया है, इसको कनेक्ट करके ले गया है बी सी, फिर बी सी के साथ क्या लेगा वो सी डी, सी डी के साथ क्या लिया है, उसके बाद उसने सीधे आपको पूछा है ई एफ, तो ई एफ बाद में पहले पहले डी ई निकालेंगे तो डी ई हो जाएगा फोर्टी, फिर निकालेंगे हम ई एफ, ये हो जाएगा टेन आगे फिफ्टी, तो टेन टेन आगे जाएंगे, लेकिन बीच में एक ई एफ बी डी ई भी है, इसको भी लेते हुए चलेंगे, तब इसका आंसर हो जाएगा फिफ्टी। तो ऑप्शन सी इसका जो है राइट आंसर हो जाएगा।
अब अगला क्वेश्चन करते हैं सेवेंटी सेवन, ए बराबर बी है, बी बराबर सी है, तो A into B into X का सी इंटू का मान निकालना है, सॉरी ए बराबर बी दिया है, बी बराबर सी दिया है, तो A into B into C का मान रखना है। अब आपको दिया है ए की जगह बी रखो और बी की जगह सी रखो, तो आप इसको सॉल्व करेंगे तो देखो इसको हमको निकालना है A into B into C का मान। तो आप जानते हैं ए की जगह क्या रख सकते हैं हम, बी, तो बी रख दीजिएगा, इंटू बी की जगह क्या रख देंगे, सी, बी की जगह क्या रख देंगे, सी इंटू सी, इतना तो आपको आ गया। जो जो मान रखने के लिए कहा आपने उसने, ए की जगह आपने क्या रख दिया बी, बी की जगह सी, अब ये हो गया। अब आपको पता है यहाँ पर बी आ गया दोबारा, तो बी की जगह दोबारा क्या लिख सकते हैं, सी, तो C into C into C, यानी C into C into C जो होता है सी क्यूब होता है, तो ऑप्शन बी इसका आंसर हो जाएगा, 77 का बी इसका आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन करते हैं, यदि 4 3 2 1 को सांकेतिक भाषा में डी सी बी ए लिखा जाए तो 5 6 7 8 को लिखा जाए, यानी कोडिंग डिकोडिंग का क्वेश्चन है। यहाँ पर कह रहा है आपको 4 3 2 1 को डी सी बी ए लिखा जाए तो आपको 5 6 7 8 को क्या लिखा जाएगा, आप ए बी सी डी लिख देंगे और ए का नंबर होता है 1, बी का नंबर 2, सी का नंबर 3, ऐसे करके जो है जेड तक ए बी सी डी होती है। तो आप देखिए डी का नंबर 4 होता है और यहां पर दिया है 4 किसको डिनोट करता है, डी को, थ्री, थ्री किस नंबर को डिनोट करता है, सी को, यानी जो अल्फाबेट में जिस नंबर में होता है उसी अल्फाबेट के अकॉर्डिंग लिखा है उसने। 2 किसको बताता है, बी को, ये 2 किसको बता रहा है, बी को। 1 किसको बता रहा है, ए को, यानी ए का नंबर 1 होता है तो वो लिखा है, बी का नंबर 2 है तो उसको लिखा है, सी का नंबर 3 है तो उसको लिखा है। अब आप देखिए 5 किसको बता रहा है, 5 जो होता है वो ई का नंबर होता है, एक one two three four five E का नंबर होता है। 6 किसका नंबर होता है, एफ का नंबर होता है, 6 एफ का नंबर, और 7 किसका नंबर होता है, जी का नंबर, और 8 किसका होता है, एच। तो E F G H, E F G H वाला देखेंगे option E F G H वाला डी, 78 का डी आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन करते हैं 79 वाला, ए बराबर 3, ए की जगह 3 रखने के लिए कह रहा है, B equal to four, B की जगह 4 रख दीजिए, सी की जगह 5 रख दीजिए, डी इक्वल टू सी। तो आपको बी सी डी ए का को लिखा जाएगा, बी सी डी ए को क्या लिखा जाएगा, तो आप ध्यानपूर्वक देखेंगे कि जो बी है, बी को लिखा जाएगा 4, बी को क्या लिखा जाएगा 4, सी को क्या लिखा जाएगा 5, यहां से देखेंगे बी की जगह क्या रखना है 4, सी की जगह क्या रखना है 5, डी की जगह क्या रखना है, डी की जगह 6 और ए की जगह क्या रखना है 3। तो इस प्रकार इसका आंसर आ गया 4 5 6 3, 4 5 6 3। तो 4 5 6 3 कौन सा आंसर है, और 79 का डी आंसर आ जाएगा। अब अगला क्वेश्चन करते हैं 80 वाला, ये जो है 19 comma thirty eight comma fifty seven, फिर ये बॉक्स दिया है, इस बॉक्स में नंबर भरना है और 95 में चौकोर खाने में कौन सी संख्या आएगी, यानी ये जो स्क्वायर बॉक्स है इस बॉक्स में क्या नंबर आएगा। ये सीरीज वाला क्वेश्चन है, तो ये 19 का टेबल है, 19 वन जा नाइनटीन, नाइनटीन टू जा थर्टी एट, नाइनटीन थ्री जा फिफ्टी सेवन, नाइनटीन फोर जा सेवेंटी सिक्स। तो ऑप्शन सी जो है इसका आंसर हो जाएगा। 19 का पहाड़ा है, उन्नीस का उन्नीस, उन्नीस नौ अड़तीस, उन्नीस तीन सत्तावन, उन्नीस चौको छिहत्तर, उन्नीस पंचे पिचानवे, तो सेवेंटी सिक्स इसका आंसर हो जाएगा।
अगला करते हैं 81 से लेके 85 तक। निम्नलिखित प्रश्नों में चार आकृतियां दी गई हैं, एक दो तीन चार आकृतियां दी। ये इसका इंग्लिश वर्जन है, ये जो यहाँ दिया गया है उसी का इंग्लिश वर्जन ये दिया गया है। तो यानी क्वेश्चन ये है, इसी का इंग्लिश में यहाँ दिया गया है। तो चार आकृतियां दी गई हैं, ए बी सी डी, इनमें से तीन किसी ना किसी रूप में समान है। कोई तीन, ये चार में से कोई एक दो तीन चार में से कोई तीन एक जैसे हैं, एक अलग है, तो वो जो अलग है उसको बताना है, किंतु एक भिन्न है, भिन्न आकृति को चुनिए। तो कौन भिन्न कौन है, उस भिन्न आकृति को बताना है आपने। तो आप ध्यानपूर्वक देखेंगे कि ये जैसे सर्कल है, ये भी सर्कल है, ये भी सर्कल है, ये भी सर्कल है, इसमें एक लाइन है, इसमें भी एक लाइन है, इसमें भी एक लाइन है, लेकिन इसमें कितनी लाइन है, दो लाइन, इसलिए ऑप्शन ए क्या हो जाएगा, अलग हो जाएगा। 81 का ए आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन, इसको अलग इसलिए हुआ क्योंकि इसमें कितनी लाइन आ गई, दो लाइन है। आप देख सकते हैं इंग्लिश में भी देख सकते हैं कि इसमें दो लाइनें हैं, सब में एक एक लाइन है, इसलिए यह हो गया अलग। अगला क्वेश्चन देखेंगे 82 वाले का, इसमें आपको अलग बताना है A B C D option में। ये इसी का इंग्लिश में है, यहाँ जो दिया है इंग्लिश में दिया है, यहाँ हिंदी में दिया है, चित्र सेम सेम है। 82 का बताएंगे कि इसमें देखेंगे सर्कल है, ये रोटी है तो अंदर भी रोटी बाहर भी रोटी है, यहाँ ब्रेड है तो बाहर भी रोटी बाहर भी ब्रेड, और कहते हैं अंदर भी ब्रेड, यहाँ समोसा है अंदर भी समोसा बाहर भी समोसा, यानी सेम आकृति है। सर्कल है तो सर्कल, यहाँ कहते हैं स्क्वायर है तो स्क्वायर, ट्रायंगल है तो ट्रायंगल। तो यहाँ देखेंगे तो यहाँ जो है स्क्वायर है अंदर ट्रायंगल है, यानी अलग अलग चित्र है, तो इसलिए ऑप्शन डी क्या हो जाएगा, अलग हो जाएगा। सेम चित्र सेम चित्र सेम चित्र, ये अलग चित्र हो गया क्योंकि ये यहाँ स्क्वायर है, यहाँ क्या हो गया समोसा। अब वही बात अगला क्वेश्चन करना है, इसमें देखेंगे कि ये जो है तीर है और उसके साइड में जो है बीच में से जो है लाइन जा रही है। आप इसको समझ सकते हैं, जैसे ट्रायंगल है, इस ट्रायंगल में ये जो होते हैं शीर्ष होते हैं, ये ये शीर्ष होते हैं, ये भुजा है, ये ये भुजा है तो इसके भुजा के बीच में से जा रही है लाइन, और इसमें भी जो है भुजा के बीच में से लाइन जा रही है, इसमें भी भुजा के बीच में से लाइन जा रही है, लेकिन यहाँ पर शीर्ष में से लाइन गुजर रही है। ये डी ऑप्शन को देखेंगे तो इसमें और जगह बीच में से गुजर रही है, इसमें शीर्ष में से गुजर रही है लाइन, इसलिए ऑप्शन क्या हो जाएगा, डी अलग हो जाएगा। इसमें जो लाइन आई वो बीच में से, यानी भुजा ये ऐसे खड़ी भुजा है तो इसमें आई, इसमें भी खड़ी भुजा है तो ऐसे आई, इसमें भी खड़ी भुजा है उसमें, यहाँ पर कोनों में से जो कोना है उसमें लाइन आ जा रही है, ऑप्शन डी जो है अलग हो जाएगा। अगला 84 वाले क्वेश्चन को ट्राई करेंगे। जैसे यहाँ पर ये चित्र देखेंगे तो ये चित्र मुड़ा है, यानी अंदर की ओर मुड़ा है। इस चित्र में भी देखेंगे तो ये अंदर की ओर मुड़ा है, इस चित्र में भी देखेंगे तो ये अंदर की ओर मुड़ा है, लेकिन इसमें कोई अंदर से वाले को मुड़ा नहीं है, यानी ये चित्र देखो इसमें ऐसे मुड़ना चाहिए था लेकिन यहाँ पर मुड़ा नहीं है, तो ऑप्शन डी क्या हो जाएगा, अलग। आप गिन भी सकते हैं साइड, इसमें ऐसे भी कर सकते हैं, इसमें भुजा गिनेंगे, एक भुजा, दो भुजा, तीन भुजा, चार भुजा, इसमें चार भुजा, एक भुजा, एक भुजा, दो भुजा, तीन भुजा, चार भुजा, एक भुजा छोटी है, इसमें भी गिनेंगे एक भुजा, दो भुजा, तीन भुजा, चार भुजा, इसमें भी चार है, लेकिन इसमें गिनेंगे एक दो तीन, तो आपको पता चल गया कि ये अलग हो जाएगा, इसमें भी चार, इसमें भी चार, इसमें भी चार, इसमें भी तीन, four side, four side, four side, इसमें थ्री साइड्स। अगला क्वेश्चन इसको देखेंगे फिर एटी फाइव वाला कि इसमें कौन अलग है, तो आप देखेंगे कि इस साइड जो है अंडा है तो इस साइड तीर है, यहाँ भी अंडा है, ये उल्टे हो गए तीर, यानी एक दूसरे के विपरीत। ये तीर जो है, इस तीर का मुंह इधर को देख सकते हैं, इंग्लिश वाला है, इस तीर का मुंह इधर को है तो इस तीर का मुंह इधर की ओर है।
ये तीर जो है नीचे की ओर जा रहा है तो ये तीर ऊपर की ओर जा रहा है, ये तीर जो है ऊपर की ओर जा रहा है तो ये तीर जो है नीचे की ओर जा रहा है, यानी ये जो तीर के दोनों मुंह जो है विपरीत में है, अलग अलग है। लेकिन इसमें देखेंगे तीर का ये भी तीर इधर को जा रहा है, ये भी इधर को जा रहा है, दोनों तीर सेम दिशा में हो गए। जबकि और यहाँ ये तीर इधर को जा रहा है तो दूसरा इधर को जा रहा है, उल्टा तीर जा रहे हैं। यहाँ भी एक ऊपर को जा रहा है तो एक नीचे को जा रहा है, यहाँ भी एक ऊपर को जा रहा है तो एक नीचे को जा रहा है, लेकिन यहाँ दोनों सेम हो गए, इसलिए ऑप्शन सी क्या हो गया, अलग। क्वेश्चन करते हैं 86 से लेकर 90 तक। इस क्वेश्चन में क्या करना होता है, यहाँ एक समस्या आकृति है, ये समस्या आकृति है, ये उत्तर आकृति होती है। बाईं ओर समस्या आकृति है, ये साइड बाईं ओर है, ये समस्या आकृति होगी। दाईं ओर उत्तर आकृति है, इधर जो है दाईं ओर है तो ये उत्तर आकृतियां होगी। समस्या आकृति के समान यानी इसके जैसा चित्र आपको इनमें से ढूंढना है, यानी इसके जैसा समरूप चित्र, यानी जो उसके डिट्टू इसके जैसा होगा सेम इसकी तरह। जैसे अगर माना यहाँ पर ए है तो यहाँ भी ए होना है, तब इसके जैसा जो मिलेगा वो जो है इसका आंसर हो जाएगा। तो आपको जो है एक ऐसा चित्र चाहिए जो इस टाइप से हो, यानी इसका झुकाव इधर की ओर हो। तो ये तो नहीं होगा क्योंकि ये तो ऐसे लेट गया, ये भी खड़े करके लेट गया, ये ऐसे लेट गया, हमें कैसा चाहिए ऐसा वाला। तो इस प्रकार का इसका आंसर कौन हो गया, ऑप्शन डी। 86 का आंसर डी। 87 को देखेंगे, एक ट्रायंगल है, उसके अंदर जो है सर्कल है और उसमें एक लाइन इधर की ओर जा रही है और एक लाइन ऐसी है। तो आप देखेंगे कि त्रिभुज ये तो बिल्कुल नहीं हो सकता ऑप्शन डी, क्योंकि इसके बीच में जो है यहाँ पर सर्कल होना चाहिए था, यहाँ तो नहीं है, तो ये ऑप्शन डी कट गया। फिर ये वाला देखेंगे कि इसका जो ऊपर की ओर मुंह है इसका इधर की ओर आया है, यानी ये इधर की ओर आया है, तो लेकिन इसका मुंह तो इधर की ओर गया है, तो ऑप्शन बी नहीं हो सकता है। अब कंपटीशन इसके और इसके बीच में हुआ, तो इसमें देखेंगे कि इसमें तो यहीं पर खत्म हो जा रहा है, जबकि थोड़ा आगे आना था, तो ऑप्शन ए जो है इसका आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन करते हैं 88 वाला, आप इसको आसानी से देख सकते हैं। 88 वाला आपको जो है एक ऐसा फिगर चाहिए जो एम जैसा हो, तो एम जैसा तो सब है, साथ ही साथ जो है ऊपर की ओर ये जो यू जैसा है, ये जो दिख रहा है आपको यू जैसा वाला, इसके ऊपर की ओर से है, तो यहाँ तो ये नीचे की ओर हो गया तो ये नहीं हो सकता है, यहाँ ऊपर की ओर है चलेगा, ये इधर की ओर हो गया तो ये भी नहीं हो सकता है, ये चल सकता है, यानी बी और डी में से आंसर हो सकते हैं। अब आप देखेंगे कि जो ये इनमें कौन सा आउट होगा बी और डी में, तो यहाँ देखेंगे इसकी एक जो है नीचे पाँव जैसी आई है, छोटी सी जो है लाइन जैसी यहाँ पर है, तो यहाँ देखेंगे तो इसमें जो डी ऑप्शन है इसमें पाँव है, बी ऑप्शन में यहाँ पर एक लाइन नहीं है, छोटी सी लाइन, इसलिए ये आउट हो जाएगा। ऑप्शन डी जो है इसका क्या हो जाएगा, राइट आंसर। अब अगला क्वेश्चन करते हैं 89 वाला। ये तीर जो है यहाँ पर डबल तीर है और एक जो है तीर ऊपर की ओर जा रहा है, इस साइड को जा रहा है। यहाँ पर तीन तीर हो गए इसलिए कैंसिल हो गया, वन टू थ्री, यहाँ हमको टू चाहिए था, यहाँ टू है, यहाँ भी टू है, यहाँ भी टू है। ए ऑप्शन वाला इसलिए कट हुआ क्योंकि ये जो तीर के बीच में, दो तीरों के बीच में गैप नहीं, लाइन नहीं है इनको जोड़ने वाला, ये कट हो गया। अब इन रहा इन दोनों के बीच की बारी, तो इन दोनों में कौन होगा ऑप्शन, ध्यानपूर्वक देखेंगे आप। तो इसमें देखेंगे कि ये जो ये तीर जैसा आया है इस कोने से आया है, यानी वर्ग के एक कोने शीर्ष से आया है, जबकि यहाँ पर एक शीर्ष को टच नहीं कर रहा है, इसलिए ऑप्शन सी भी क्या हो जाएगा, कट। तो इसका आंसर आ जाएगा ऑप्शन डी, क्योंकि ये तीर जो बीच में है, ये तीर जो है कोने से नहीं आया है, बीच में से आया है, तो ऑप्शन डी हो जाएगा आंसर। अगला नाइन्टी वाले क्वेश्चन को करते हैं। आपको जो है इस प्रकार की आकृति ढूंढनी है।
तो पहला आकृति जो चित्र है हमारा वो इस प्रकार का है, यानी इस प्रकार की आकृति ढूंढनी। यहाँ तो ये ऑप्शन ए बिल्कुल नहीं होगा क्योंकि ये तो नीचे जे जैसा हो गया, हमें क्वेश्चन मार्क जैसा चाहिए। यहाँ क्वेश्चन मार्क जैसा है पहले में, यहाँ भी क्वेश्चन मार्क है, यहाँ भी है। फिर देखेंगे बीच में जो है दो लाइन जैसी है, इसमें देखेंगे तो दो लाइन है, इसमें तीन लाइन हो गए तो ऑप्शन डी भी नहीं होगा क्योंकि तीन लाइन। अब जो है कंपटीशन बचा बी और सी के बीच में। आप देखेंगे कि एक इसका मुँह इधर को है तो दूसरे का मुँह इधर की ओर है, तो यहाँ तो दोनों का मुंह जो है ऐसे ऐसे दोनों का उधर को ही हो गया, तो ऑप्शन बी भी नहीं होगा। ऑप्शन सी जो है इसका क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा। तो अगर आपको जो है मेरा वीडियो पसंद आ रहा है तो प्लीज़ जो है लाइक शेयर जरूर करें, सब्सक्राइब जरूर करें और अपने दोस्तों से जरूर कहें कि यार हरी सर, सर का जो है चैनल जो है सब्सक्राइब करें और लाइक करने के लिए, जिससे कि जो है मैं और भी ज़्यादा मोटिवेट हूँ और आपके लिए जो है और भी जो है ऐसी जो है बहुत सारी ढेर सारी इन्फॉर्मेशन के साथ जो है नई नई जो है वीडियो जो है आपके साथ लाते रहूँ और नई नई जो है ऐसे पेपर आपके साथ सॉल्व कराते रहूँ। तो प्लीज़ जो है रिक्वेस्ट है आपकी, इतना जो है आपने मेरे लिए करना है, अपने दोस्तों के बीच जरूर जो है इसको शेयर करना है। तो स्टार्ट करते हैं अगला क्वेश्चन जो है 91 से लेकर 95 तक। तो यहाँ जो है समस्या आकृति है, ये साइड समस्या आकृति होती है और यहाँ नीचे उत्तर आकृति दी गई है। ये एनालॉजी को क्वेश्चन है, यानी जो पहला और दूसरे के बीच में जो संबंध होगा वही तीसरे और चौथे के बीच में संबंध होता है। तो आप गौरपूर्वक देखेंगे कि ये जो है चित्र आप देखेंगे तो यहाँ पर एक जो है बड़ी सी रोटी है, उसके ऊपर से एक छोटी सी रोटी है, तो उल्टा हो गया, क्या हो गया, इस चित्र को हमने उल्टा कर दिया, तो ये जो ऊपर था वो नीचे चले गया और जो नीचे था ऊपर चले गया, यानी चित्र को पलट दिया। जैसे पेंसिल का मुंह जो है अभी ऊपर की ओर है, अब मैं इसको पलट दूंगा तो पेंसिल का मुंह कहाँ हो गया, नीचे। तो चित्र को जो है पलट देना है। तो यहाँ भी हम चित्र को पलट देंगे तो ये जो ये जो ऊपर से छोटा सा स्क्वायर है, ये स्क्वायर छोटा सा स्क्वायर जो है नीचे चले जाएगा और बड़ा सा स्क्वायर कहाँ जाएगा, ऊपर। तो छोटा स्क्वायर जो नीचे है ये ऑप्शन सी हो जाएगा इसका आंसर। छोटा देखेंगे आप तो छोटा जो स्क्वायर है वो कहाँ आ गया, नीचे, यहाँ ऊपर ही रहा, तो ये जो छोटा सा स्क्वायर है ये कहाँ आ जाएगा, नीचे। तो इस प्रकार इसका आंसर आ जाएगा ऑप्शन सी। 92 वाले क्वेश्चन को देखेंगे तो इसमें क्या करना होता है, पहले का संबंध दूसरे के, यानी जो पहला जैसा करना होता है, पहले के साथ दूसरे ने जैसा किया होता है वही यहाँ भी करना होता है। तो आप देखेंगे कि इसमें भुजा गिनेंगे, एक भुजा, दो भुजा, तीन भुजा, तीन साइड है इसमें, वन टू थ्री, तो थ्री का क्या हो गया four, one two three four, यानी थ्री साइड थे तो उसकी जगह फोर हो गया, यानी एक साइड इंक्रीज हो गई है। जब थ्री में तीन भुजा में एक भुजा जोड़ेंगे तब चार भुजा, तो आपको पता चल गया कि इनमें एक भुजा जोड़ रही है तो यहाँ भी एक भुजा जोड़ेगी, तो ये पांच भुजा वाला है, एक दो तीन चार पांच, फाइव साइड्स वाले पेंटागन है, one two three four five, मंदिर जैसा है तो सिक्स भुजा वाला, तो ये सिक्स भुजा वाला ही है, one two three four five six, तो ऑप्शन डी इसका आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं 93 वाला। तो ये जो चित्र है ये इस प्रकार जो है भी जैसा है, ऊपर की उल्टा भी है, तो इसका उल्टा भी हो गया, यानी पलट गया। तो ये चित्र ऐसे है तो आंसर कैसे हो जाएगा, ऐसे वाला। तो आंसर ऐसा वाला कौन सा है, ऑप्शन डी। फोर वाला क्वेश्चन करते हैं, इसका संबंध इसके साथ होगा तो इसका संबंध इन चार ऑप्शन में से किसके साथ होगा। यहाँ पर क्वेश्चन मार्क दिया है कि कौन सा इस क्वेश्चन मार्क की जगह भरेगा। तो आपको ऐसे भी पता चल सकता है, इसको करने के दो तरीके हैं, इसमें भी भुजा है, साइड है, इसमें भी साइड है, यानी साइड है इसमें, इसमें भी साइड है तो इसमें भी साइड है। अब साइड वाला कौन सा, ये साइड नहीं होती, ये जो है वक्र रेखा होती है, यानी ये जो है ऐसे कर्वाकार है, इसमें तो कोई भी साइड नहीं है, और इसमें भी जो है एक साइड तो है लेकिन ये भी जो है कर्व आ गया है। तो एकमात्र ऐसी आकृति जिसमें जो है साइड है, साइड यानी जो सरल रेखा स्ट्रेट लाइन यूज हुई है, ये कर्व वक्र रेखा होती है।
तो इस प्रकार आप ऐसे भी आंसर बता सकते हैं ऑप्शन बी। वैसे भी आप जो है ध्यान देके और भी बता सकते हैं। दूसरा तरीका इसी क्वेश्चन को करने के बाद ए के बाद अगर आप चार आगे जाएंगे, ए के बाद जाएंगे बी सी डी ई, जब आप जो है फोर ऐड करेंगे, फोर आगे जाएंगे तो ई मिलता है। इसी प्रकार जब यहाँ चार आगे जाने पर ई मिल रहा है तो यहाँ से भी आई से भी आप चार आगे जाएंगे, आई के बाद चार आगे जाने पर जे के एल एम, तो क्या आ गया आंसर एम। तो दो तरीके से आपने इसको सॉल्व करना। अब अगला क्वेश्चन है 95 वाला, तो इसमें साइड्स देखेंगे, one side two three four, चार डंडे हैं तो चार डंडों से आकृति बन गई वन टू थ्री फोर, चार चार डंडों से ये आकृति बनती है। तो तीन डंडों से कौन सी आकृति बनेगी, त्रिभुज बनेगी, वन टू थ्री। 96 से 100 तक के क्वेश्चनों को कर रहे हैं, जो लास्ट के क्वेश्चन है चार पाँच। निम्नलिखित प्रश्नों में समस्या आकृति दी गई, ये समस्या आकृति है जिसका एक भाग अपूर्ण है, ये जगह खाली छोड़ा है इसने, ये तीन जगह तो भरा है, ये जैसे अगर माने ये आकृति है इसके तीन जगह भरे हैं इसने, तीन जगह भरे हैं, ये वाला भाग जो है खाली छोड़ा है, ये अपूर्ण मतलब है, ये जगह खाली छोड़ा है, क्वेश्चन मार्क दिया है। उत्तर आकृति में से इस चार ऑप्शनों में से आपने इसमें फिट करके बताना है कि कौन सा इस डिजाइन को पूरा करेगा, यानी इस भाग को पूरा भरेगा। तो आप जो है इस ऑप्शन को भरेंगे तो आपको पता है ये जो है एक आकृति यहाँ पर जो है इस प्रकार की आकृति आएगी, ये आएगी, ये आएगी और इस प्रकार की। तो इस प्रकार की आकृति आप ध्यान से देखेंगे तो ऑप्शन सी आ जाएगा। इसी प्रकार 97 वाले क्वेश्चनों को करते हैं तो 97 में देखेंगे ये उल्टे भी जैसे हैं, यहाँ भी उल्टा भी है, तो यहाँ जो है सुल्टा त्रिभुज हो जाएगा, यानी उल्टा त्रिभुज है तो यहाँ भी उल्टा त्रिभुज है, तो यहाँ कैसा त्रिभुज आएगा, सुल्टा त्रिभुज। तो सुल्टा त्रिभुज वाला जो है ऑप्शन दो है, ये नहीं हो सकता, ये नहीं हो सकता, तो ए और डी में से आंसर हो सकते हैं। फिर आप देखेंगे इस वाले में जो नीचे हैं इसमें जो लाइन आ रही है ऐसे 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 करके आ रही है, यानी जो ट्रायंगल है उसमें जो लाइन है वो ऐसे ऐसे तिरछे करके हैं, जबकि इसमें जो डी ऑप्शन है उसमें ऐसे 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 करके लाइन आ रही है। तो इसका जो आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी आंसर हो जाएगा। 98 वाले क्वेश्चन को करते हैं, आपको इस जगह पर भरना है, तो आपको पता है कि यहाँ पर एक जो है पत्ती जैसी तो आने वाली है, तो ये पत्ती जैसी आने वाली है। फिर देखेंगे कि ये दोनों जब हिस्से जो है यहाँ पर ये खाली जगह है, यहाँ पर भी खाली जगह है, यानी ये जो पास वाले हिस्से हैं, ये जब ये दोनों पास हैं, इस लाइन के पास ये लाइन, ये जैसे ये लाइन है, इस लाइन के पास माना इस लाइन के पास ये वाला हिस्सा है ये खाली है, ये वाला भी जो है खाली है, तो यहाँ भी जो है जो पास है इस साइड खाली है, तो यहाँ पर जो आएगा वो इस साइड वाला खाली आएगा, तो इस साइड वाला खाली कौन सा है, ऑप्शन ए। क्वेश्चन है, लास्ट के दो क्वेश्चन बच गए हैं। यहाँ पर जो है आपको पता है सर्कल जैसा आएगा, तो सबसे पहले एक सर्कल जो है पूरा हो जाएगा, तो सर्कल पूरा हो जाएगा, साथ ही साथ एक लाइन जो है यहाँ पर एक सबसे पहले एक सर्कल जो है इसको जो पूरा कर देगा इस प्रकार से आएगा, दूसरा जो है जो इसको पूरा कर देगा, दूसरा ये लाइन और ये लाइन जो है यहाँ पर फूल बना देंगे, ये लाइन ऐसे और ये लाइन, तो इस प्रकार का ऑप्शन जो है ऑप्शन ए हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है हंड्रेड वाला, तो आप देखेंगे हंड्रेड वाले क्वेश्चन को करने के लिए अभी वाले क्वेश्चन को देखेंगे कि वाला भरना है। तो सबसे पहले तीर ऐसे सोचो कि ऐसे जा रहे हैं, तीर ऐसे जा रहे, फिर जो है नीचे को उतरे। अब तीर कहाँ की ओर जाएंगे, ऐसे नीचे की ओर जाएंगे, फिर तभी तो ऐसे जाएंगे। तो इस प्रकार वाला ऑप्शन जो मिल रहा है आपको, ऑप्शन जो है सी और डी में है। तो ये भी आंसर हो सकता है, ये दो तो नहीं हो सकते हैं क्योंकि नीचे को नहीं जा रहे हैं, तो सी और डी में से हो सकते हैं। फिर आप देखेंगे कि <clears throat> नीचे जो पीछे है सबसे बाहर वाले में जो है यहाँ पर काला गोला है, यहाँ पर भी काला गोला बाहर वाले में है, तो यहाँ पर भी काला गोला कहाँ होगा, बाहर वाले में। तो ऑप्शन डी इसका जो है आंसर हो जाएगा।